Friends, English conversation. Friends, English conversation में हम बहुत बार ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं जो किसी आदत के बारे में बताते हैं या किसी ऐसे सच को बताते हैं जो हम सभी जानते हैं, यानी जनरल ट्रुथ, जैसे पृथ्वी गोल है। जी हाँ, ठीक पहचाना। आज हम Present Simple Tense को डिस्कस कर रहे हैं। इस वीडियो में हम Present Simple Tense के फीचर्स यानी विशेषताएं, इसे कैसे पहचानें और अलग-अलग सिचुएशन में इसका प्रयोग कैसे करें, यह सब जानेंगे। फ्रेंड्स, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। इंफॉर्मेटिव होने पर लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए एक-एक करके सभी पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। Present Simple Tense फीचर्स यानी विशेषताएं। हैबिचुअल एक्शन, हैबिचुअल एक्शन जो हमारी किसी आदत को बताते हैं, जैसे कि he goes to the office by metro, वह ऑफिस मेट्रो से जाता है। ये उसकी आदत के बारे में बता रहा है कि वो ऑफिस जब भी जाता है वो मेट्रो से जाता है। She reads story books daily, यानी वो रोजाना स्टोरी बुक्स पढ़ती है। ये उसकी आदत के बारे में बता रहा है कि रोजाना, डेली, एवरीडे, इस तरीके के शब्द जब हमारे को देखने को मिलते हैं तो हम उसे Present Simple Tense कहते हैं। सेकंड इसका फीचर है जनरल ट्रुथ, यानी वो सच्चाई जो हम सभी जानते हैं, जैसे कि the sun rises in the east, ये सभी जानते हैं और विश्व के हर कोने में ये जाना जाता है कि sun rises in the east, सूर्य पूरब से उगता है। हाउ टू आइडेंटिफाई, इसको कैसे पहचाने, यानी Present Simple Tense को हम किस प्रकार से पहचान सकते हैं। इसमें यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि हिंदी के जो क्रिया है यानी वर्ब है उसका अंत ता, ते और ती से होता है, जैसे कि खाता है, खाती है, गाता है, गाती है। Sentence structure, he, she, it, name plus first form of the verb plus S और ई एस, यानी अगर हमारे पास सब्जेक्ट के स्थान पर ही, शी, इट या किसी का नाम होगा और उसके बाद हम first form of the verb लगाते हैं, उसके साथ हम एस या ई एस पुट करते हैं, जैसे कि ही राइट्स, she reads, Rajan goes. यहाँ पर ही राइट्स फर्स्ट फॉर्म के साथ हमने एस पुट किया। शी रीड्स, जैसे कि शी रीड्स, यहाँ पर हमने रीड फर्स्ट फॉर्म के साथ एस पुट किया। राजन गोज, राजन जाता है, यानी फर्स्ट फॉर्म गो के साथ हमने ई एस पुट किया। यहाँ पर हम अगर ध्यान से देखें तो जो भी सिंगुलर फॉर्म होगा उसके साथ, यानी एक वचन होगा उसके साथ हम first form of the verb plus S और ई एस पुट करते हैं। इसी तरीके से यदि हमारे को सब्जेक्ट के स्थान पर आई, यू, वी, दे लिखा हुआ मिलता है तो उसके साथ हम केवल first form of the verb put करते हैं। जैसे कि आई राइट, मैं लिखता हूं, यू रीड, तुम पढ़ते हो, वी गो, हम जाते हैं, दे कम, वे आते हैं। नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस में हम नॉट का प्रयोग किस प्रकार से करते हैं, अब हम इस स्ट्रक्चर में देखते हैं। He, she, it, name plus does not plus first form of the verb. यहां पर इन सेंटेंसेस को अगर हम एनालाइज करें तो हम पाते हैं कि डज जो है हमारे पास हेल्पिंग वर्ब यूज हुआ है नॉट को यूज करने के लिए। ही डज नॉट राइट, वह नहीं लिखता है। शी डज नॉट रीड, वह नहीं पढ़ती है। Rajan does not go, Rajan नहीं जाता है। Rajni does not come, Rajni नहीं आती है। दूसरी तरफ हम देखें तो अगर सब्जेक्ट के स्थान पर हमारे को आई, यू, वी, दे लिखा मिलता है तो हम उसका स्ट्रक्चर इस प्रकार से पढ़ते हैं। I, you, we, they plus do not plus first form of the verb. जैसे कि इन सेंटेंसेस को अगर एनालाइज करें तो हम पाते हैं आई डू नॉट राइट, मैं नहीं लिखता हूं। यू डू नॉट रीड, तुम नहीं पढ़ते हो। वी डू नॉट गो, हम नहीं जाते हैं। दे डू नॉट गो, वे नहीं जाते हैं। Next point is interrogative sentence. Interrogative यानी क्वेश्चन वाले सेंटेंस, प्रश्नात्मक वाक्य। Structure does he, she, it, name plus first form of the verb. यहां पर मैंने हेल्पिंग वर्ब डज को सब्जेक्ट से पहले लगा करके क्वेश्चन मार्क सेट किया है। यानी अगर इन सेंटेंसेस को एनालाइज करें, डज ही राइट, क्या वह लिखता है। डज शी रीड, क्या वह पढ़ती है। डज राजन गो, क्या राजन जाता है।
नेक्स्ट अगर हम देखें तो do I you we they plus first form of the verb, यानी अगर हमारे पास सब्जेक्ट के स्थान पर आई यू वी दे लिखा मिलता है तो हम डू हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं प्रश्नात्मक वाक्य बनाने के लिए, जैसे do I you we they plus first form of the verb. Sentences को एनालाइज करें तो हम पाते हैं डू यू राइट, क्या तुम लिखते हो, डू दे रीड, क्या वे पढ़ते हैं। नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस यानी वो प्रश्नात्मक वाक्य जिसमें नहीं का सेंस भी हो। Structure does he she it name plus not plus first form of the verb, यानी डज का हेल्पिंग वर्ब यूज करके हम उसको सब्जेक्ट से पहले पुट करते हैं और नॉट की पोजीशन, ये ध्यान देने योग्य बात है कि नॉट की पोजीशन थर्ड प्लेस पे होगी। Does he she it name plus not plus first form of the verb. Sentences को एनालाइज करें तो हम पाते हैं डज ही नॉट राइट, क्या वह नहीं लिखता है, डज शी नॉट रीड, क्या वह नहीं पढ़ती है, डज राजन नॉट गो, क्या राजन नहीं जाता है। इसी प्रकार do I you we they plus not plus first form of the verb. Sentences को अगर एनालाइज करें तो हम पाते हैं डू यू नॉट राइट, क्या तुम नहीं लिखते हो, डू दे नॉट रीड, क्या वे नहीं पढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा हो तो इसको चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you for putting your value time.